गुजात के वडोद्रा में समाजी कतिविदी करते आये दीपक फाउंडेशन द्वारा क्षय की बिमारी से पीडित लोगों को न्यूटिशनल फूड किट का वित्रण किया गया भारत में देश की प्रधनमंती नरिंद्रमोदी के आवान के अंतरगत दो हज़ार पच्चिस तक टीबी के निर्मुलन का अभिहान चलाया जा रहा है जिसके तहट वडोद्रा के सामाजिक संगचन दीपक फाउंडेशन द्वारा दीपक नैट्रिट कंपनी के सहयोग से निक दीपक फाउंडेशन द्वारा नंदेशरी के जलारा मंदिर हॉल में यायोजन किया गया जिसमें दीपक फाउंडेशन की टीम लीडर स्मीता मनियार प्रजेक्ट को ओर्डिनेटर गौरांग पंडिया नंदेशरी के सरपंच समेत के अग्रणी उपसित रहे दीपक फाउंडेशन लगबग 40 साल से इस नंदेशरी विस्तार में कार्यारत है आरोगय के कार्या करता है एजुकेशन के लिए रिलेटेड कार्या करता है विमेन एंपाउर्मेंट के काम कर रहे है अपने नरेंद्र मोधी साहिब के आईवान के अरुन सार हम 2025 तक टीबी क नाबूदी करने वाले हैं वही सरकारश्री का कार्या क्रम में हमारा दीपक फाउंडेशन का और दीपक नाइटराइट कंपनी का एक छोटा सा योगदान है कि हम लोग निक्षय पोशन कार्या क्रम अंतरगर हर एक दर्दियों को दे रहे हैं जो नंदेशरी विस्तार में अक्षाइक रोगी है और उनको वो किट में उनकी जरूरियात के मुताविद पूरा न्यूटिशन ना उनको पोशन मिले और उनकी दवा का असर अच्छे से हो उसके लिए ये किट बनाई गई है ये किट भी हमारी महिला आज ये किट द्वारा हम चाहते हैं कि हर एक टीबी दर्दी जो इस विस्तार के हैं उनको पूरे-पूरा पोशन मिले और उनकी दवा का अच्छा असर करे और इस तरह उनकी तंदूरस्ती बड़े आज यहां नंदे सरी में दिपक फांडेशन के तरफ से बहुत अच्छा प्रोगरम टीबी के पेशन्स के लिए किया गया है यहां पे दीपक फांडेशन अल्मोंस्ट 89 पेशन्ट, टीबी के पेशन्स को help कर रहे हैं उनको medicines, medications and जो nutritional kits वो provide कर रहे हैं और यहां पे बहुत अच्छा outcome मिला है, बहुत अच्छे, बहुत patients recover हो रहे हैं जो government ने decide किया है कि टीबी को जड़ से नाबूद करना है बीपक फांडेशन उसमें बहुत अच्छा role play कर रहा है और हम लोग ऐसा expectation रखते हैं कि यह program में जो भी needy है, ज़रूरत वाले हैं जो लोग टीबी से परेशान हो रहे हैं, वो लोग इन फांडेशन के साथ मिलकर अपनी सेहत सुधारने में foundation के साथ मिलकर अच्छी से काम करें